हे वाईटी ब्रस की हालचाल, welcome back to the channel. एक बार फिर से आपका travel guru Naveen Dubey YT Bharat channel पर बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव जानकारी के साथ हाजिर हो चुका है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जनवरी के 16 से लेकर 21 जनवरी के बीच में nainital, मसूरी, Gulmarg, वैष्णो देवी और Shimla में कहां कहां स्नोफॉल पड़ने वाली है, पड़ने भी वाली है कि नहीं पड़ने वाली है। इसके साथ साथ Manali के बारे में आप लोग बहुत ज्यादा सवाल कर रहे थे कि वहां पे पैराग्लाइडिंग और River Rafting के चार्जेस बता दीजिए, कौन से सीजन के अंदर ये River Rafting और पैराग्लाइडिंग करना सबसे अच्छा होता है, कौन सी लोकेशन होती है जहां पर यह सबसे अच्छी करवाई जाती है कुल्लू के अंदर। ऐसी बहुत सारी जानकारियां इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आ गया हूं, बने रहिए वीडियो पर लास्ट तक। और हां दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, भूल गए होंगे आप लोग, तो नीचे सब्सक्राइब बटन आ रहा है रेड कलर का, नीचे जाकर के आप सबसे पहले वीडियो देखने से पहले क्लिक करिए सब्सक्राइब बटन पर, उसके साथ में लगे बेल आइकन को दबाइए, ऑल को सेलेक्ट करिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले तुरंत फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलती रहे। पुराने वीडियोस देखना चाहते हो 300 प्लस, तो YTBHARAT channel को जाकर के अभी यूट्यूब पे सर्च कर लो, सर्च बटन में जाकर के और सारे वीडियोस देख करके इंडिया और अब्रॉड जहां की भी ट्रैवल रिलेटेड इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो, पैकेज बुक करवाना चाहते हो तो तुरंत बुक करवा लो। और हाँ दोस्तों, Manali या किसी भी ट्रैवल रिलेटेड जानकारी के लिए आप YTBHARAT पर कभी भी कमेंट करके मुझसे सवाल कर सकते हैं। पैकेज बुक करवाने के लिए वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में मैंने ट्रैवल कंपनी का नंबर दे दिया है, जा करके आप किसी भी डेस्टिनेशन का पैकेज बुक करवा सकते हैं। आइए शुरू करते हैं ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। सबसे पहले आपको बताते हैं कि nainital, Gulmarg, मसूरी, वैष्णो देवी और Shimla में क्या 16 जनवरी से लेकर 21 जनवरी के बीच में स्नोफॉल पड़ने वाली है। तो दोस्तों, मेरी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग अभी ये स्नोफॉल नहीं पड़ने वाली है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आया है इंडिया के अंदर, लेकिन वेस्टर्न जितने भी आपके एरियाज हैं वहां पर इस डिस्टर्बेंस का असर इतना ज्यादा नहीं दिख रहा है। स्नोफॉल की संभावना बहुत ही कम बनी हुई है। इसलिए अगर आप 16 से 21 जनवरी के बीच में nainital, Gulmarg, मसूरी, वैष्णो देवी और Shimla के बीच में ट्रैवल कर रहे हैं डेस्टिनेशंस पे, तो आपको स्नोफॉल नहीं मिलेगी। लाइव आपको हो सकता है गिरी हुई स्नोफॉल वहां पर एंजॉय करने के लिए मिल जाए। अब बात कर लेते हैं, अगर आप Manali में River Rafting या पैराग्लाइडिंग करना चाहते हैं तो Manali के अंदर आपको ये सब फैसिलिटी करने को मिलेंगी, खास करके उसके साथ में सटे हुए कुल्लू के अंदर, जहां पर जाकर के आप, एक कुल्लू में बहुत ही फेमस जगह है धोबी, वहां पर बहुत सारे स्पॉट्स हैं जहां पर पैराग्लाइडिंग और River Rafting करवाई जाती है कुल्लू के अंदर। वहां पर जाकर के आप ऑन the spot paragliding और River Rafting बुक कर सकते हैं। चार्जेस की जहां तक बात करें तो चार्जेस अलग अलग हैं। पंद्रह सौ रुपए से लेकर के पैराग्लाइडिंग स्टार्टिंग होती है और साढ़े तीन हजार रुपए तक जाती है। बार्गेनिंग करता है डिपेंड और डिपेंड करता है कि सीजन कौन सा आ रहा है। ज्यादा सीजन अच्छा चलेगा तो ज्यादा रेट हो जाएंगे। गर्मियों के दिनों में सीजन होता है तो रेट बढ़ जाते हैं। सर्दियों की अगर आप बात करें तो खास करके River Rafting और पैराग्लाइडिंग आप करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं River Rafting की। पानी का लेवल बहुत ही कम होता है, जबरदस्ती अगर आप कहीं थोड़ा सा पानी का ज़्यादा लेवल होगा तो आपको River Rafting करने में मज़ा नहीं आएगा, वहाँ पे तब चार्जेस भी कम होते हैं सर्दियों के अंदर। लेकिन अगर आप गर्मियों में जाते हैं तो बहुत अच्छा पानी होता है, खास करके जून के टाइम में, तो वहाँ पर चार्जेस होते हैं वो River Rafting के आठ सौ रुपये के आसपास चार्जेस होते हैं, जो आपको 10 से 11 किलोमीटर की River Rafting करवा दी जाती है। पैराग्लाइडिंग की बात करें सर्दियों के दिनों में तो सोलांग वैली में भी आप पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, जो वहां पर मेन स्पोर्ट्स है, जहां पर एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटी होती है। पाँच सौ रुपए में सबसे कम हाइट की पैराग्लाइडिंग करवाई जाती है और साढ़े तीन हजार रुपए में सबसे ऊपर स्नो स्कूटर्स ले जाया जाता है। वहां पर जाकर के आप वहां से स्टार्ट कर सकते हैं पैराग्लाइडिंग। लेकिन उससे अच्छा ही होगा कि आप कुल्लू के डेस्टिनेशन पे जाकर के बहुत ही अच्छी हाइट से पैराग्लाइडिंग करिए, आपको मजा भी आ जाएगा। आप विजुअल में देख भी रहे होंगे कि लोग पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं और कितना अच्छी हाइट से एंजॉय कर पा रहे हैं। ये कुल्लू के वीडियोस आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। और अगर आप इसी पैराग्लाइडिंग या River Rafting को बुक करना चाहते हैं तो वीडियो के टाइटल में मैं एक एजेंट का आपको नंबर प्रोवाइड कर रहा हूं, इनसे आप पैराग्लाइडिंग या River Rafting कुल्लू के धोबी में बुक करवा सकते हैं अगर आप चाहते हैं। इसी तरह के और इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए YTBHARAT channel पर हमेशा बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी।